टार्गेट विदालोग के आनलाइन प्लेटफार्म से मैं पंडित अम्रेश भट आप सभी सम्मानित छातर छात्राओं का हार्दी का विनिंदन करता हो जिस वेकेंसी के लिए हम लोग इतने इंतजार कर रहे थे उत्तरपदेश की सरकार में वह हम लोगों की पीड़ा अतिसे पीड़ा हो गई थी हम लोग आप लोग सभी लोगों ने संघर्स किया और इस संघर्स का परिडाम हुआ कि आपके सामने यह UPSI की वेकेंसी निकली हमारी पीड़ा उस समय हमको एकदम सटीक बैठता था कि दुस्यंत कुमार की पंक्ति याद आ दे थे हो गई है पीर परवस्थी पिघलनी चाहिए हो गई है पीर परवस्थी पिघलनी चाहिए अब कोई गंगा हिमाले से निकलनी चाहिए तो ये इतना जादे दर्द हो गया था उसको निकलना ही निकलना था तो इस परेड़त में आपका UPSI की एक बंपर विकेंशी कह सकते हैं आपके सामने प्रस्तुत हुआ है और उसके अगोस में हम लोग उसके परिप्रेक्श में हम लोग हमारा टार्गेट विजा लोग का अनलाइन शूट जो रवी सर और अलोग सर के निर्देशन में हुसल मार दर्शन में हम लोग आगे नित्य परति बढ़ रहे हैं और नित्य परति आपके परति हमारा सनेह बढ़ रहा है और आपका मेरे परति सनेह बढ़ रहा है ऐसा मैं कह स आप लोगों ने जो प्यार दिया जो स्नेह दिया जो दुलार दिया उन सब का हमारा संस्थान आभारी है और हम लोग अपनी उर्जा को दिन प्रति दिन बढ़ाते हुए चले जा रहे हैं और एक सुन्योजित धंग से हमारी टीम आपसे वारता लाप कर रही है हम लोगों ने यानि पूरी संस्थाने बैट करके रणनेतिक रूप से आपके लिए विचार किया है और जैसा कि यह अगर मैं यह कहूं कि यह फिगर देखते ही आपके मन में यह खयाल आ जाएगा कि यह कह क्या रहा है यह एक लब्य जी हैं और एक लब्य को आदर्श बनाया जा सकता है एक लब्य को आदर्श माना जा सकता है विसंपरिस्थितियों में यह दूर रहकर के मुर्ति पूजा के आधार पर अपने गुरू को मान करके और सरश्टता किस प्रकार से हासिल किया जा यह इन से सीखा जाता है यह इसी कुछ परिप्रिक्ष में हम लोगों ने भी या टारगेट भी दालो का अलाइन ये जो प्लेटफार्म है या UPSI के लिए आपको एकलब बैच प्रारम्ब कर रही हैं यहाँ पर इस एकलब बैच के लिए आपका संसान आपके साथ सदेव खड़ा है और आपके लिए जो बहुत सारे ऐसे बच्चे जे दूर धराज के छित्रों में रह रहे हैं जिनको कोई सुब्धा नहीं मिल पा रही है कहीं सहर में भेज करके तमाम उनके साथ खर्चे जदे एक्ष्टा आ जा रहे हैं उनके लिए हम लोग कम से कम में बहुत ही जादे अच्छा बिटर करने का प्रियास करते हैं और ये चाते हैं कि प्रदेश के हर कोने कोने में हर थाने में हमारा च्छात्र पढ़ाया हुआ हमारा च्छात्र पर्चम लहराता हुआ मिल है इस संसान के दौरा आपके सामने कुछ नंबर यानि ये हमारे बैच की विसेस्ताएं हैं जो आपको दिखाई दे रही हैं इस्क्रिन पर दिखाई दे रही होंगी ये विसेस्ताएं तो है ही इसके साथ आप क्लास लेंगे तो आपको लगेगा कि ये जो हम विशेस्ता बता रहे हैं ये कम ही बता रहे हैं उससे अधिक आपके साथ हम काम करते हैं आज से लेकर के चार दिनों तक के संस्थान में एटमीसन होपेन की प्रक्रिया है और इस प्रक्रिया में आप भाग लें सुनिश्चित कराओं अपना अस्थान सुनिश्चित कराईए और हम लोगों के साथ आप जुड़ जाईए निश्चित तोर पे बेटर होगा बहुत अच्छा होगा और जो इस वर्में चाहा तो मनो कामना की पूर्ति जो होगी वहाँ इक्षित मनो कामना की पूर्ति होगी यानि डबल स्टार के साथ होगी इन नमबरों पर आप वाट्सअप कर सकते हैं इंट्री यूपी असाई 2021 लिख करके इन नमबर पर आप वाट्सअप करेंगे ये नमबर आप में है और अगर बाई दवे हमारे टीम आप से आपको information नहीं दे पाती है या आप information से आपको ये लगता है गिने मुझे और information चाहिए ऐसा होगा नहीं कि नहीं मिलेगा यानि हमारे टीम आप से संपर करेगी लेकिन अगर बाई दवे ऐसा होता है कि आपको अन्यजानकारी भी चाहिए तो आप जो है इस ये जो contact number दिये गए हैं इन contact number पर आप call कर सकते हैं ये जो है दस से साथ यानि दस बजे से लेकर के साथ बजे के बीच में आप call करिएगा आपके proper call उठते हैं और उसका proper जबाब दिया जाता है बाई दोबे कभी बीजी बतावे हैं तो आप नाराज मत होईएगा आप गुस्सा मत होईएगा कि बार बार मिला रहे हैं और बार बार ये बीजी बता रहा है इसलिए छोड़ो हटाओ होता है कभी कभी जदे फोन काल आते हैं ये बीजी जाता है लेकिन आप हमेशा इसके लिए अगर थोड़ी सी परेशानी लगाने में या बीजी में आपको आता है तो आप इसके लिए मत होईएगा इसके लिए मत आप हैजिटेसन में आईएगा की बार बार बीजी जा रहा है प्रियास करेंगे आपकी निश्च तोर पे बात होगी हमारे संसां से और आपको सारी जयनकारिया एवलिबल करा दी जाएंगे वैसे भी वाटसअप पर ही सारी जयनकारिया एवलिबल करा दी जाती है आपको नीचे number पर number चल लहे होँ, description box में number चल लहे होगे जो scrolling में number चल लहे हैं, इस पर भी आप call कर सकती है हमारे description box में आप जाएंगे जो telegram, free telegram का link दिया गया है उस link को आप join कर लिजिएगा, उसका फाइडा आप जान लिजिएगा उससा कोई एक भी रूपे सुल्क नहीं लिये जा रहे है वहाँ पर आप इसलिए मैं यह नहीं कहता कि आपको सारी लेकिन जितने भी मेटेरियल आपके सामने होगे आप सभी लोग टेलिग्राम चैनल पर फ्री आपका उस मैटर को पढ़ सकते हैं आपके लिए ही वो दिया गया है इसमें कोई पैसे की बात नहीं होई गया कोई आर्थिक रूप से आपकी कोई बात ही नहीं हो रही यह फ्री आपका आश्ट है तो आप कर सकते हैं उसको जोईन करिए और उसका लाव लेकर के और अपने सुपनों को शाकार केजिए आईए हम आज जो है आपके लिए कुछ टापिक लेकर के आते हैं वहाँ टापिक हिंदी से रिलेटेड है जैसा मैं हिंदी पढ़ाता हूं आपको पता है तो हिंदी में आज हम जो टापिक पढ़ाएंगे वहाँ पढ़ाएंगे उस टापिक में रस पढ़ाया जाएगा तो एकलब को याद करती हुए और इस एकलब विभैच में अपना स्थान सुनिश्चित कराईए आज टापिक लिया जाता है रस लिया जाता है अगर हम नाम लेते हैं रस आप ये जाये अगर मैं ये कहूँ इमानदारी पुरवग जहां पर भी हूँ वहाँ पर सूचिएगा अगर हम नाम लेते हैं तो नाम लेने के बाद कुछ दिमाग में इमे जाते हैं कुछ मानस पटल पर एक चित्र उभरता है बनता है रस कहने से सर्ब्रथम आखिर क्या आपके मन में आया आएगा क्या या तो सर्बत होगा रस मतलब क्या होता यही तो या तो चीनी वाला सर्बत हो जाएगा या तो गुड़ वाला सर्बत हो जाएगा ऐसा ही होगा या आप कह सकते है मौसमी का जूस तो तो हो जाएगा मोशमी वाला तो जूस हो जाएगा गन्ने का रस कह सकते हैं ऐसा कह सकते हैं गन्ने का रस तो आप भिन भिन पदार्थों से युक्त रस कह सकते हैं अच्छा रस का मूल रूप अगर देखेंगे तो रस का अर्थ होता है निचोड निचोड होता है अगर जैसे किसी का कहते है overall इसका रस ये है यानि निचोड ये है कि ये मैं कहना चाहता हूँ ऐसा आप लोग बोल देते हैं यहाँ लेकिन हम इस निचोड वाले रस की बात नहीं कर रहे हैं तो हम किसकी कर रहे हैं हम यहाँ रस में आनंद की बात कर रहे हैं रस में किसकी बात कर रहे हैं आनंद की बात कर रहे हैं आनंद मिलता है अच्छा तो आपको आनंद मिलता कैसे है अगर ये कहा जाए कि भई ये रस है रस मिल रहा है तो ये भी कहते हैं आपका अस्थान होगा की नहीं तो कह रहे हैं कि काव्य में मिल रहा है काव्य में मिल रहा है काव्य को पढ़ने से अथवा सुनने से क्या कह रहे हैं काव्य को पढ़ने से अथवा सुनने से जो आनंद की अनुहूती होती है वही रस कहलाता है यहां पर अगर मैं ये पूछूँ भई क्या काब्य को ही पढ़ने से आनंद मिलता है क्या गद्य को पढ़ने से आनंद आपको नहीं आता है क्या गद्य को सुनने से आनंद नहीं आता है तो एक दम मिले का गद्य को भी पढ़ने से भी आनंद मिलता है आनन्द की अनुहूति होती है परमानन्द शहोदर है यानि परमानन्द की यह प्राप्ति होती है तो यहाँ पर हमको क्या है आपको आनन्द मिलता है यहाँ अगर यह रस आया है तो रस का सबसे पहले उलेख कहां हुआ है तो इसका उलेख जो होता है वह है तैत्रीय उपनिशद में होता है कहां पर होता है तैत्रीय उपनिशद में रस का सबसे पहले उलेक मिलता है हलाकि रंगवेद में भी इसका मूलता है लेकिन मूलता सबसे पहले तैत्रीय उपनिशद में रसों का उलेक मिलता है लेकिन यहां पर सिर्फ रश का उलेख मिल लहा है यहां पर रश का उलेख मिल लहा है रश का विस्तृत वरणन नहीं मिल लहा है तो रश का विस्तृत वरणन कहां मिल लहा है तो यह कह रहे हैं कि रश का विस्तृत वरणन नाट सास्त्र में मिल लहा है कहां पर नाट्ट सास्त्र में मिल लहा है तो ये नाट्ट सास्त्र क्या है नाट्ट सास्त्र क्या है तो आप ये बताएंगे नाट्ट सास्त्र नाटक पर आधारित गरंथ है नाटक पर आधारित गरंथ है इसके लेखक कौन है इसके इसके रचनाकार कौन है तो आप ये बताएंगे इसके जो रचनाकार होते हैं वह भरत होते हैं कौन हैं भरत हैं भरत क्या थे अगर मैं प्रश्न कुरूं कि भरत क्या थे तो उत्तर निकल कर आएगा ये मुनि थे इसलिए इनको कहा जाता है भरत मुनि कहा जाता है भharat muni ने नाट्यसास्त्र की दूसरी अथवा तीसरी सताबदी में ये रचना करती है यह संस्कृत का गरंत है जो 36 अध्यायों में विभग्त है कितने 36 अध्यायों में यह क्या है नाट्यसास्त्र क्या है विभख्त होता है इन 36 अध्यायों में 6,000 इस लोक इसमें आपको मिलते हैं यहाँ पर इसलिए इसे यानि आप सट साहस्त्री संहिता के नाम से भी इसको जानते हैं किसको नाट सास्त को सट साहस्त्री संहिता के नाम से भी जाना जाता है हमारा जो main concept है देखे बहुत सारी चीजें ऐसी होती है कि आप direct point to point सोचते हैं कि बस मेरा काम है point to point समझे ना ऐसा जो पढ़ाया जाए एकदम point आ जाए point के पहले हम ये नहीं कहते हैं concept होना बहुत जरूरी है अवस्यक होता है और बीना concept के आगे बढ़ना अच्छी चीज नहीं होती है तो हमारा ये प्रियास रहता है चाहे मैं publicly live हो रहा हूँ या class में होता है मैं ये सोचता हूँ कि पहले आपको एक concept बताया जाए पहले आपको एक उसका आधार तयार किया जाए कि ताकि overall बातें आपको समझ में आने लगें और जब बातें समझ में आने लगती हैं एक concept बन जाता है आपके दिमाग में तो आपको धीरे धीरे fact भी याद होने लगते हैं और आप जानने लगते हैं भरत मुनिने ये नाट सास्त्र वास साथ नात का मंचन किया है यानि नाटक का मंचन किया है बड़ी लम्बी कहानी है यह कहानी प्रना जाकर करके हम यहाँ डायरेक्ट आप से आते हैं वो विश्यांग वो आपके लिए कोई बहुत महत्पूर्ग नहीं है तो हम बस इतना आते हैं कि यहाँ पर इस नाट सास्त्र को भरत मुनिने जो नाटक का मंचन होता है यह मंचन कहते हैं कि इसका एक अलग नाम देते हैं इसको कहते हैं कि यह पंचम वेद है क्या है? पंचम वेद है यह भरत मुनिने क्या कहा? इसी पंचम वेद कहा अब बात आती है कि नाट्ट सास्त्र को पंचम वेद क्यों कहा जाता है क्या कारण है पंचम वेद कहने का तो आप ये जानते हैं चार वेदों का आपने नाम सुना होगा कितने वेदों का चार वेद का कौन कौन से वेद हैं यह रिगवेद है चार वेद तो आप जानते हैं रिगवेद हैं और कौन से हैं रिगवेज यजूर वेद रिगवेद यजूर वेद अथर्व वेद अथर्व वेद और कौन से हैं रिग यजूर अथर्व शाम वेद ठीक है साम वेद जो भी आप कहले जे रिक्साम यजूर अथर्व कह सकते हैं तो ये चार वेद आपके सामने आते हैं तो ये पांचवाँ वेद कौन सा आ गया और ये बताते हैं भरतमुनी बताते हैं कि ये पांचवाँ वेद है यानि पंचम वेद है तो ये क्यों कहें है कारण ये है इतके कहने का एक कहते हैं कि मैंने रिगवेद से पाठ लिया रिगवेद से क्या लिया है पाठ लिया है ठीक है यानि जो हमारा रिगवेद है जो हमारा पाठ है हम नाटक खेलते हैं नाटक खेलने में जो पाठ लिया जाता है हम किसका रोल करेंगे, क्या करेंगे वो पाठ जो लिया गया है वह पाठ कहां से लिया गया है रिगवेद से लिया गया है इसलिए जो है यानि रिगवेद का एक अंस लिया गया है आपको यजुर्बेश से क्या लिया गया है यजुरुबेश से अभिने लिया गया है यजुरुबेश से क्या लिया गया है अभिने लिया गया है जो हम किरदार निभाती है उस किरदार का अभिने कैसे होना चाहिए किस प्रकार से होना चाहिए ये कौन बताते हैं ये बताते हैं आपके यजुर्वेद बताते हैं यानि यजुर्वेद से हमने क्या लिया अभिने यहां पर हम लेते हैं हम अथर्ववेद से क्या लेते हैं किसमें अथर्ववेद से तो अथर्वेद से कहते हैं हम रश लेते हैं अथर्वेद से यानि उसमें जो हमको आनन्द मिलता है उस आनन्द की अनभूति के लिए काम करते हैं और जो शाम बेद है साम बेद से हमने गायन लिया है यानि गान लिया है ये जो है चारो बेदों से लेकर के भिन भिन रूप यानि भिन भिन भाग लेकर के हमने एक बेद बनाया पंचम बेद बनाया कौन सा बेद बनाया पंचम बेद बनाया जिसमें इस पंचम बेद में इस सभी क्या है इंक्लूड है इस सभी क्या है समाहित है और इस पंचम का जो नाम होता है वह होता है नाट सास्त्र होता है जो नाटक पर आधारित होता है यानि नाट सास्त्र की रचना भरतमुनी ने किया है किस भासा में? संस्कृत भासा में इसकी रचना हुई है अब यहाँ पर अगर ने नाट सास्तर की रचना किये हैं तो रसों का जो बिस्तृत व्याख्या किये है हर एक रस के बारे में इन्होंने बिस्तृत व्याख्या किये है और बताया है कि अगर रस की निस्पत्ती होती है तो कैसे रस की निस्पत्ती होती है यहाँ पर भरत मुनी ने टोटल अगर हम देखें तो ये नव रस की चर्चा करते हैं बहुत सारे बिद्वान ऐसे हैं कि आपको ये बताते हैं कि भरत मुनी ने आठ रस बताएं लेकिन ऐसा नहीं है भरत मुनी ने नव रस की बात किया है भरत मुनी ने ऐसा नहीं है कि आठ रस ही बताएं हैं लेकिन आठ रसों की इन्हों ने विश्त्रित व्याख्या किया है नाम भरत मुनी ने नव रसों का सांत के साथ देते हैं यहाँ आठ ही रस क्यों आते हैं कारण क्या है क्योंकि जब हम नाटक का मंचन करते हैं जब हम नाटक खेलते हैं तो उस नाटक में हमको आठही रस का प्रियोगी करण मिलता है आठही रस का हम प्रियोग करते हैं उसमें सांत रस का कोई प्रियोग नहीं होता है सांत सुभावता है आजाता है हम किसी वी छण किसी भी इस्थिती में किसी भी परिस्तिती में, किसी भी काल में, किसी भी परिवेश में, कभी भी हम रहते हैं, तो सांत की अधारना स्वैम ही खिची चली आती है, हम किसी अभिने में होते हैं, तो किसी न किसी रस में होते हैं, कभी हम स्रिंगार रस में होते हैं, तो कभी हम करुन रस में होते हैं, तो कभी हम जुगुसा की अवस्था में रहते हैं यानि भिन भिन फरिस्थतियों में हम काम करते हैं लेकिन जो सांत की अवधारना है ये स्वैम आ जाती है इसमें होने की बात नहीं है जब उस रस से आप निवर्ति पाएंगे जब वीर रस से आप निवरति पाएंगे जब आप रोदर रस से निवरति पाएंगे जब आप जुगपशा से निवरति पाएंगे जब आप स्रिंगार से निवरति पाएंगे तो कहा पर जाएंगे सांत में जाएंगे और इसलिए सांत रस को सरस्रिष्ट रस भी कहा जाता ह यहां पर हम पहुँच जाते हैं तो यहां पर इन्हों ने भारत मुनी ने ऐसा नहीं है कि सांतरस का उलेख नहीं किये हैं इन्हों ने क्या किया है? सांतरस का उलेख किया है लेकिन विस्तरत व्याख्या नहीं किये हैं तो आपके बहुत सारे लोग कहते हैं कि भरतमुनी ने उलेख हिन लेकिन ऐसा नहीं नाट सास्त्र में बकाइद सांत का उलेख भी आता है व्याख्या नहीं होती है अब ये पूछा जाता है कि भरतमुनी की अनुसार रस कितने होते हैं तो आठ होते हैं चुकि नाट सास्त्र में नाटक पर आधारित जो है यह आठ ही प्रयोग हुए इसलिए हम आठ लगाते हैं कोटल रसों की संख्या कितनी है नौ है और 9 ही है बहुत सारे विद्वान आपको दस रस कुछ लोग मानेंगे कुछ लोग की 11 रस मानते हैं कुछ लोग 12 रस मानते हैं लेकिन आपको कोई भी आपसन में है तो आपको नौरस ही लगाना है यानि नौरस ही होती हैं कौन-कौन से होते हैं एक-एक करके हम देखेंगे एक-एक करके हम समस्ते हुए चले जाएंगे लेकिन यहाँ पर अब हम यह बात करें कि यह पंचमवेद इसका नाम अगर लिया जाता है तो यह कारण आपको पता चल गया कि क्यों इसको पंचमवेद कहते हैं जब यह नौरस की बात आती है तो बहुत सारे विद्वान ऐसे होते हैं कि जैसे उसी में एक आचारी मम्मट हैं आचारी मम्मट ने आचारी मम्मट है मम्मट ने एक गरंथ लिखते हैं इन्होंने काब्य प्रकास नाम के गरंथ लिखा क्या लिखा काब्य प्रकास और काब्य प्रकास नाम गरंथ में काव्य प्रकास नामा ग्रंथ में इन्होंने सांतरस का विस्तरत व्याख्या किया क्या किया सांतरस का इन्होंने विस्तरत व्याख्या किया और कुछ लोग ऐसा है ये मानते हैं कि आचारे मम्मट ने ही सांतरस को जोड़ा और इन्हों ने नमेरस के रूप में स्विकारोक्ति दी कि नहीं नवारस भी होता है ये स्विकारोक्ति देते हैं ऐसा माना जाता है और इन्हों ने स्विकार करके इसका अस्थाई भाव जो है सांत का अस्थाई भाव क्या कहते हैं? निर्वेद कहते हैं क्या कहते हैं ये निर्वेद कहते हैं कि सांत का अस्थाईवाव क्या है निर्वेद है। विद्वानों का एक वड़ा वर्ग है और अपनी अपनी ग्याना अनुसार लोग ब्याख्या करती हैं। मुंडे मुंडे मतिर भिन्न भिन्न जो है विन्न भिन्न आचारे हैं भिन्न भिद्वान हैं उन विद्वान अपनी अनुसार जो है अपनी बातों को सिद्ध करेंगे उसी में कुछ विद्वान ऐसे होते हैं कि जो ये मानते हैं कि उद्भट को नमेरस की रूप में मानते हैं कुछ लोग कहते हैं कि नहीं, जो उद्भट हैं, इन्हों ने क्या किया है, ये नमेरस की रूप में सांतरस को जोडा है, यानि आप जो है, कुछ बिद्वानों के अनुसार आप उद्भट को मानते हैं, और ये भी जो है, सांतरस को नमारस मानते भी हैं, ऐसा ये माना जाता ह कुछ लोग ऐसा मानते हैं कि आचार विस्तुनात ने भी सांतरस को ही व्याख्याइत किया और आचार विस्तुनात ने सांतरस को नमेरस के रूप में माना और इसका जो अस्थाई भाव मानते हैं विस्तुनात वो शम मानते हैं ऐसा कुछ बिद्वानों ने कहा तो बिद्वानों का एक वड़ा बर्ग है जो अन्य रूपों में भी क्या करता है वो स्विकारोपती करता है कुल मिला करके ये नौ रस ही आपके होते हैं जिसकी ब्याख्या भिन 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 बिद्वानों ने किया है लेकिन नाटक के रूप म भरतमुनी ने आठ रस का ही उलेख किया है बात यहां पर अगर भरतमुनी के सुत्र को देखें तो भरतमुनी ने एक सुत्र दिया बिभावान भाव वेबचारी संयोग आदर्श निश्पत्ति बिभावान भाव यह कहते हैं तो बिभावा इनके रस सुत्र जो यह देते हैं उस रस सुत्र में यह कहते हैं किसका उलेख है और किसका उलेख नहीं है यह प्रश्ण पूचा जाता है कि भरतमुनी के रस सुत्र में किसका उलेक मिलता है और किसका उलेक नहीं उलता है तो थोड़ा सा हम इस रशसुत्र को अगर देख लें तो हो सकता है आपको बाते समझ में आ जाए ये बहुत बार पूछा गया है आपसे ये हमेशा बिभावा नुभाव ब्यभीचारी संयोगाद्रश निश्पत्ति है ये जो है भरत मुनी ने क्या किया है ये रशसुत्र दिया है ठीक है भरत मुनी ने बिभावा नुभाव ब्यभीचारी संयोगाद्रश निश्पत्ति है संस्कृत जो होती है यह संस्लेशन यानि संयोग की मानी जाती है कि संस्कृत जो है यह संयोग की भासा है संस्लिष्ट भासा है और हिंदी वियोग की भासा मानी जाती है अलगाव की भासा मानी जाती है इसलिए संस्कृत में बड़े-बड़े सुत्र आप जो है बड़ी-बड़ी लाइने बड़ी-बड़ी पंक्तियां आप एक-एक जो है एक-एक पंक कहा जाता है बाडो छिश्चम जगत जूठम यानि इस जगत के सरवाद सभी साहित्यों को बान भट ने जूठा कर दिया है यानि संस्कृत के संस्कृत लिखा है एक-एक लाइन आप एक लाइन आप सोच रहे हैं यही बहुत बड़ी लाइन है ऐसा कुछ भी नहीं है तो भरत मुनी ने कहा कि बिभावान वा बेवचारी संयोगादर्श निश्पति यानि भरत मुनी के अनुसार जो रस की निस्पति होत निकलते हैं यह रसों की निस्पति होती है यहां से रस हमारे निकलते हैं तो यहां से रसों का जब संयोग होता है तो यह रस प्रकटन होता है यह रस निकलते हैं तो यहां पर देखे आपको क्या मिल जाते हैं अगर इनके तत्तों पर हम बात करें रस तत्तों पर बात करें रस अवयो पर बात करें रस अंग पर बात करें रस भाग पर बात करें तो आपको यहाँ पर मिलेगा कि एक तत्तु भर कराएगा क्या विभाव एक तत्तु भर कराएगा विभाव दूसरा तत्तु भर कहाएगा है विभावा नुभाव बिभावा नुभाव यानि बिभाव और अनुभाव यहाँ पर दूसरा तत्व आएगा अनुभाव आएगा ठीके बिभावा अनुभाव तीसरा क्या आ रहे हैं बिभावा अनुभाव ब्यभिचारी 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 अब ये कह रहे हैं विभाव अनुवा बेविचारी संयोगाद्रश यानि विभाव अनुभाव और बेविचारी भाव के संयोग से रस की निस्पत्य होती है रस निकलते हैं अब यहाँ पर आप से ये कोश्चन पूछा जाता है कि भरत मुनी ने अपने रस शुत्र में किसका उलेख नहीं करते हैं अस्थाई भाव का उलेख नहीं करते हैं तो उलेख जो है किसका करते हैं विभाव, अन्भाव और विविचारी भाव का उलेख करते हैं जबकि अस्थाई भाव का उलेख नहीं करते हैं कहां पर रस सुत्र में लेकिन अगर ये पूछा जाए कि भरत मुनी ने तब कहां पर इसका उलेक किया है तो आप बताएंगे इस अस्थाई भाव का उलेक जो है उन्होंने नाट सास्त्र में किया है और नाट सास्त्र में सभी रसों का उलेक करते हुए सबका इन्होंने अस्थाई भाव दिया है यानि हम अस्थाई भाव का उल्लेक कर रहे हैं हम अस्थाई भाव को बता रहे हैं लेकिन अपने किवल रस सुत्र में नहीं बता रहे हैं यहाँ पर अब यहाँ से और इन्हों ने जो कुल भाव की संख्या बताई है भरतमुनी की अनुसार अगर मैं कहूं कि कुल भाव की संख्या कितनी होती है तो आप बताएंगे कुल भाव की संख्या कितनी होती है इस उन्चास में कौन कौन से भाव है तो इसी में जो भाव सामिल होते है वह क्या होते है आठ अस्थाई भाव ये मानते है आठ अस्थाई भाव मानते है आठ सात्रिक अनुभाव मानते है और तैंतिस जो है यह संचारी भाव जिसको यह बिभिचारी भाव नाम देते हैं यह मानते हैं और यह मिला देंगे आठ आठ सोले, सोले और तीन, उननीस और तीन, एक चार यहां पर कितने भाव होगे, टोटल उन्चास भाव होगे तो भारत मुनिके अंसार भाव की संख्या कितनी होती है तो आप बता देंगे कि उन्चास होती है यलिया उन्चास भाव का क्या करते हैं उले करते हैं ऐसा ये माना जाता है इसके अलावा अगर हम तत्व पर बात करें अगर ये पूछते हैं कि रस के कितने तत्व होते हैं रस के कितने तत्व होते हैं तो आप बताएंगे कि रस्तत्व जो होते हैं वो चार होते हैं रस्तत्व पर अगर हम बात करते हैं तो रस्तत्व कितने होते हैं तो आप बताएंगे चार रस्तत्व होते हैं कौन-कौन से होते हैं तो आप ये कहते हैं, पहला मैंने जो बता दिया, आपको बिभाव होता है, ठीके, दूसरा क्या होता है, अनुभाव होता है, तीसरा क्या होता है, तीसरा आपका ब्यभिचारी भाव होता है, ब्यभिचारी भाव को ही, हम क्या कहते हैं, संचारी भाव कहते हैं, और चोथा क् अस्थाई भाव होता है यही आपके रस के चार तत्व होते हैं और इन ही चार तत्व की विस्तरत व्याख्या हम करते हैं इसमें भी भिन भिन डिवाइडेशन है उस डिवाइडेशन को भी समझा जाएगा उसको भी जाना जाएगा कि यह क्या होते हैं कैसे होते हैं तो उसको भी पढ़ा जाएगा यहां पर अगर हम यह कहें कि भाई अगर सर्वस्रेश्ट रसों का राजा किसे कहा जाता है अगर यह आप से पूछा जाए कि भाई रसों का राजा किसे कहा जाता है या रसराज किसे कहा जाता है तो आप क्या बताएंगे तो आपको यह बताना चाहिए कि रसराज जो है वो स्रिंगार रस को कहा जाता है किसको कहा जाता है स्रिंगार रस को क्या कहा जाता है रसराज कहा जाता है यानि रसों का राजा स्रिंगार रस को कहा जाता है जबकि भवभूति ने किसने भवभूति ने उत्तर राम चरित में भहवूत के गरंथ का नाम है क्या उत्तर रामचरित में भहवूत ने कहा है कि रसों का राजा जो है एक करूण रस है कौन है करूण रस है यानि करून रस को करून रस को क्या मानते हैं उत्तर रामचर्त में भगूत ने करून रस को रसों का राजा मानते हैं जबकि आचार विश्वनात ने यह जो है कहते हैं यह रस को काद्व की आत्मा मानते हैं यहाँ अब देखे विश्वनात जो है आचारी विश्वनात साहित्य दर्पन लिखते हैं और शाहित्य दर्पन में आचारी विश्वनात ने रसको काब्य की आत्मा स्विकार करती है वाक्यम रशात मकम काब्यम ऐसा यह कहते हैं जो रस से युक्त वाक्य होता है वही काब्य होता है अगर जिस काब्य में रस नहीं होता है वह काब्य नहीं होता है ऐसा आचारी विश्वनात कहते हैं और यही आचारी विश्वनात यही आचार विश्वनात साहित दरपन में ही जो यह मांते हैं कि जो आपका दस्मा रस की रूप में यही आचार विश्मनात क्या कहते हैं दस्वे रस के रूप में किसको मानते हैं यह वात्सल रस को मानते हैं जो वात्सल होता है माता और पुत्र के बीच का सम्मन्द पिता और पुत्र के बीच का सम्मन्द वातसल्य यानि प्रेम जो होता है प्रेम का अस्पुतन जो माता और पुत्र के बीच होता है वह वातसल्य यानि यहां पर आपको विश्वनाथी अलग से मानते हैं कि यह दस्मा रस है नौही रस नहीं होते हैं बलकि कौन सा दस्वा रस भी होता है यह चर्बिशुनात की देन है किलकत कान घुटरुवन चावत तो ये जो है आपको किलक अरे मैंने हनिहारू इन दातों पर मोती वारू ये कृष्ण की हर एक अदा को कृष्ण की हर एक बातों को सूर्दास जी ने कितनी गहराई से उकेरा है कि इसको अपको पढ़ेंगे और पढ़ करके आप उसी में मस्त हो जाते हैं तो यहाँ पर वासल्य रस को एक अलग रस की रूप में देने वाले विश्वनात जी होते हैं ये माना जाता है लेकिन अभी मैं इस पर बात करता हूँ इग्यारहमे रस की रूप में यानि जो इग्यारहमे रस माना जाता है उसको किसको भक्ती रस को माना जाता है और भक्ति रस को ये कहा जाता है जो एक ग्यारहमा रस है वो भक्ति रस है और इस भक्ति रस में किसने दिया कि ग्यारहमा ये भक्ति ग्यारहमा रस की रूप में भक्ति रस को माना जा सकता है ये देते हैं आपके रूप गोश्वामी जी देते हैं रूप गोश्वामी ये बंगाल के आचारे होते हैं रूप गोश्वामी जी और इन्हों ने ही क्या किया भक्ति रश को 11 रश की रूप में मिना यह स्विकार करते हैं और मानते हैं भक्त और भगवान के बीच का जो संबंद होता है जो अनुराग होता है जो प्रेम होता है व तो यहां पर भक्ति रस को भक्त और भगवान के बीच के सम्मझों को यहां पर बात करते हैं और इस भक्ति रस को एग्या रहने रस के रूप में रूप गोश्वामी जी स्विकार करते हैं लेकिन इनको क्या वास्तों में स्वतंतर रस माना जा सकता है तो विद्वान कहते हैं नहीं इनको जो है यह किसके अंतरगत आते हैं तो यह बताते हैं यह जो आते हैं यानि यह किसके अंतरगत आते हैं तो यह कहते हैं यह स्रिंगार के अंतरगत ही आते हैं किसके आते हैं स्रिंगार रस के अंतरगत ही आते हैं तो स्रिंगार के अंतरगत ही इन दोनों रशों को शामिल किया जाता है इसलिए रसों की संख्या कितनी बनी रहती है तो रशों की संख्या नो ही बनी रहती है तो रस पूछा जाये कितने प्रकार के तो आप सीधा सीधा बताएंगे नौ प्रकार के ही होते हैं तो यहां तक आपको भिन भिन रूपों में क्या किया जा सकता है आपको पूछा जा सकता है अब इसके बाद से हम लोग क्या है चलते हैं थोड़ा सा इन नौ रसों को हम देख लेते हैं कि कौन-कौन से नौ रस होते हैं और तब हम एक-एक करके अंगों की ब्याख्याय आपसे करेंगे तो पहले हम नौ रसों को आपको जान लेते हैं जहां से बार-बार आपके questions पूछे जाते हैं तो यहां पर यह कहा जाता यह कहा जा सकता है मैं एक स्रिंगार हास्य करुण रोद्र स्रिंगार हास्य करुण रोद्र चार को जानिये चार को जानिये अदभुद अदभुद भयानक वीर वीभत्स सांत को पहचानिये सांत को सांत को पहचानिये ठीक है ऐसा हम लिख सकते हैं और नीचे मैं बड़े दावे के साथ कह सकता हूँ कि इसके सरवाधिकार सुरक्षित सरवाधिकार सुरक्षित स्रिंगार हास्य करुण रोद्र चार को जानिये अदभुद भयानक वीर वीभत्स सांत को पहचानिये आप ये देखेंगे तो आपको कितने रस मिल जाएंगे आपको एक रस मिल जाएगा दो, तीन, तीन, चार यहां पांच, छे, साथ, आठ, नौ ये नौ रस आपको मिल जाएंगे यहां से इन नौ रस से काम नहीं चलने वाला है इसके अलामा आपको इसके अस्थाई भाव बार-बार पूछे जाते हैं तो निश्चित तोर पे इसके अस्थाई भाव को आपको जानना पड़ेगा तो अब हम करते क्या हैं? इसको थोड़ा सहां मुपर कर देते हैं और यहां पर आपको करना क्या है? एक notes बना लिजेगा एक तरफ आप लिखिएगा इधर लिखिएगा रस ठीक है? एक chart बनाईएगा रस लिखिएगा और इधर लिखिएगा अस्थाई भाव अस्थाई भाव लिखिएगा ठीक? रस में पहला रस लिखिएगा स्रिंगार रस स्रिंगार रस ठीक? स्रिंगार का अस्थाई भाव क्या होता है स्रिंगार का अस्थाई भाव रती होता है क्या होता है रती होता है इसको तो आपको पता ही होगा न स्रिंगार हास्य हास्य का अस्थाई भाव क्या होता है हास होता है स्रिंगार हास्य करुण करुण का अस्थाई भाव क्या होता है शोक होता है स्रिंगार हाथ से करुण रौद्र ठीक है रौद्र का अस्थाई भाव क्या होता है क्रोध होता है क्रोध होता है ये आपके चार हो गए चलिए अब यहाँ आजाईए यानि हम नंबरिंग अगर कर दें एक दो तीन चार चलिए पांच में पर चलते हैं पांच नंबर यहाँ हम देख लेते हैं इसको हम हटा लेते हैं पांच नंबर अद्भुत अद्भुत का अस्थाई भाव क्या होगा आश्चर यह होगा ठीक है आश्चर यह होगा छठा क्या कहते हैं भयानक कहते हैं भयानक भयानक का अस्थाई भाव क्या होगा भाय होगा कि नहीं बीर सात्मा बीर है और बीर का अस्थाई भाव क्या होता है उत्सा होता है वीर का उत्सा होता है आठमा कौन सा है बीभत्स है और बीभत्स का अस्थाई हो क्या होता है घ्रणा होता है बीभत्स का ग्रणा या इसे हम क्या कहेंगे जुगुप्षा भी कह लेते हैं कहते हैं कि नहीं नवा क्या होता है सांत होता है नवा सांत और शांत का अस्थाई भाव क्या होता है निर्वेद होता है या सम्भी होता है अभी मैंने आपको बताया भी यानि आपके यह क्या है नौरस होती है इन नौरस के अस्थाई भव पर्मानेंट आपको पूछे जाते है आपको इनको क्या करना है कंठस्त करना है इनको आपको याद करना है तो श्रिंगार का रती, रती मतलब क्या होता है? प्रेम, ठीक है? प्रेम, हास्य का क्या होता है? हाश होता है, हसना, करुड का सोक, रौद्र का क्रोध, अद्भुद का आश्चरी, भयानक का भय, वीर का उत्साह, अद्भुद का आश्चरी भी होता है और विश्मे भी होता ह आश्यर्या विसमे होता है भयानक का क्या होता है भय होता है बीर का क्या होता है उत्साह होता है और बीभत्स का क्या होता है ग्रिणा या जुगशा होता है सांत का निर्वेद भी होता है या शम भी होता है या वहराग भी होता है ये भी होता है तो ये नौ रस आप से क्या होते हैं हमेशा पूछे किसी ना किसी रूप में इसका अस्थाई भाव पूछा जाता है आप उठा करके आए हुए जो विभिन परिक्षाओं हैं विभिन परिक्षाओं में आप उठा करके देखेंगे तो 90% केवल यहीं से question पूछ लिए जाते हैं बाकी जो है कुछ आपको मैं जब रस्तत्तो पढ़ाऊंगा तो रस्तत्तो के बारे में पूछा जाता है कुछ जो है आपको काब्यपाठ दे दिया जाता है यानि कोई न कोई आपको कविता दे दी जाएगी और उन कविता के माध्यम से भी पूछा जाएगा इसमें कौन सा रस है तो यहाँ पर आपको कुछ न कुछ पूछा जाएगा और निश्चित तोर पर पूछा जाता है स्रिंगार रस से प्रायह पूछ लिया जाता है आपको कभी कभी हास से कभी कभी रौध रशे कभी कभी आपको करुन से भी पूछ लिया जाता है यहां पर आपको जब इसके मूल नेचर को अगर कभी कविता को ले करके आप यह मत सुचेगा कि कोई कविता आ जाएगी तो हम कैसे कर पाएंगे केवल अगर मूल नेचर को आप समझ जाते हैं तो कविता कुछ भी आएगी आप इतना कर ले जाएंगे समझ ले जाएंगे हाँ इसमें क्या होता है नहीं तो अगर नहीं समझ पाते हैं तो आपको की वर्ड समझना होता है उस की वर्ड को अगर समझ ले जाते हैं तो दीबेश्ट है और उस keyword को हम बताते हैं हम बात भी करते हैं कि आप कैसे हर एक कविता जो भी होगी ओ कविता जो है आप उसके अंदर कुछ न कुछ ऐसे सब्द आएंगे जो शब्द आपको बता देंगे कि हम कौन सा रश है तो यहां से आपको यह अगर तयार है तो निश्चित तोर पर मान आपका रस जो जितने point मैंने बोला है इस point में से बहुत सारी चीजें आप से direct question में पूछ ले जाती है तो यहां से आपको क्या करना पड़ेगा आपको जानना पड़ेगा और यहां से समझना पड़ेगा तो आपका पूरा का पूरा एक सिस्टमाईज होते हुए आप बात करेंगे तो आपको पूरा सिस्टम समझ में आएगा ठीक है तो आज साह यह करते हैं कि जितना भी मैंने आपको बताया है उतनी बातें आपको समझ में आई होंगी उतनी बातें आप clear हुए होंगे कि हां यह चीजें इसमें होती हैं पुना मैं आप से एक बार जरूर कहना चाता हूँ कि आप अपने बिना समय को नोटिफिकेशन आ गये हैं फाम अभी फिलप नहीं हो रहे हैं लेकिन नोटिफिकेशन आ गया है अगर ये आप हैं कि नोटिफिकेशन बहुत सारे अफवाहें उड़ गई हैं उन अफवाहों पर ध्यान ना दे करके सरकार मैं यह न नहीं होगा लेकिन एक बात मैं निश्चित तवर पर जानता हूँ कि 2022 में चुनाव है और 2022 में चुनाव है इनको वेकेंसी करानी ही करानी है चहे जैसे ये कराना है फाइनल करना ही करना है तो आप एकदम निश्चिन्त हो करके बिना किसी दबाव के अपना एड़्मीशन जहां पर मैं कभी नहीं आपको ऐसा लगता है तो अब बेश्ट जो है आप एड़्मीशन प्रक्रिया ले लीजिए और ले करके अपनी पढ़ाई को जारी रख लीजिए आप जो है मैं पुनह आपको बता दे रहा हूँ कि हम लोगों का संसान यानि टार्गे विज़ा लोग का यहाँ आनलाइन प्लेट फार्म आपके लिए सदेवतत पर है आपके लिए हमेशा इसके दरवाजे खुले हर पग पर आप इसमें हर कदम पर आप पाएंगे यूही नहीं केवल कथना अनुसर नहीं अभी जो है आपके आंदोलन हुए रवी सर ने पूरा आनलाइन जो भी है जैसे भी है उन्होंने घोष्टा किया आनलाइन आये आनलाइन प्रेट फार्म पर इसके लिए तमाम बातें उन्होंने कहा जो वास्त्विक है जो जिन्मिन है और वो बातें उन्होंने कहा यह अल कर दिया और तो कहीं न कहीं से वो रंग आना ही था यही हुआ थोड़ा सा लेट आया है लेकिन आया है और दुरुस्त आया है और यह आपको बना करके ही छोड़ेगा बस अब आप जो है किसी भी तरीके से अगर माटी की मुर्ती आप इसलिए हमारा जो टेलिगराम लिंक दिया गया है सारे मेंट उसमें उपलबद रहेंगे उसमें कोई दिककत नहीं ہے आप फ्री जॉइन करेए उसको तो आप एक मुर्ती बना करके अपने उद्धिस को लक्षित करेए और उस उद्धिस पर क्या करेए चल दीजे हम संसान में पढ़ा रहे हैं सोच रहे हैं बेटर से बेटर किया जाए जितना हो सकता है उतना आपके लिए किया जाएगा और करते हुए चले आ रहे हैं उसका नतीजा आप स्वेम बताते हैं तो आप जो है अभी आज से लेकर के चार दिन तक यह उपेल हैं आपका एड़िशन हो रहा है अगर चाहते हैं तो निश्चित तोर पे उन नमबरों पर एक बार पुना मैं आपको अस्मरण करा दूँ यानि इन नमबर पर आप काल कर सकते हैं और इन नमबरों पर आप इंट्री UPSI लिख करके आपको परिक्षा के लिए भी लाबदाई होगी और अच्छी तरीके से जितना भी पढ़ाया गया वो समझ में आया होगा ठीक है तो चलिए पुना मुलाकात होती है अगले पुशोड में तब तक के लिए ध्यर सारी शुप कमनाएं हैं आप लोगों को कि आपको इस्टार लगे आप भिन भिन थानों में जाय करके उत्तरदिस और टार्गिप्ट दालो के आनलाइन प्लेटफार्म को रोशन करें आपका दिन और आपकी रात आपकी साम आपका आने वाला शुबह हर शुबह हर पल आपका स्वरणिम हो शुकदाई हो भविष्यमई हो और धेर सारी शुक कामने आपको धेर सारा प्यार धन्यवाद